नमस्कार, आप देख रहे हैं CWB Hindi News. विक्रम संवत दो हज़ार सतहत्तर, शक संवत 1942 आज आश्विन मास के शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी तिथि, तदनुसार गुरुवार 29 अक्टूबर 2020 हम अपने दर्शकों का CWB Hindi News पर स्वागत करते हैं। आज का विचार, मैं श्रेष्ठ हूँ यह आत्मविश्वास है, लेकिन मैं ही श्रेष्ठ हूँ यह अहंकार है। मंजिल चाहे कितनी भी ऊंची क्यों ना हो, रास्ता हमेशा पैरों के नीचे ही होता है। कोरोना उपचुनाव के चलते इस बार तीन कैटेगरी के लोग पोस्टल बैलेट के जरिए मतदान कर सकेंगे। इसके लिए चुनाव आयोग ने छह टीमें बनाई हैं, जिनमें एक लेक्चरर, एक फोटोग्राफर और एक पुलिसकर्मी होगा। जानकारी के मुताबिक इस बार बड़ौदा उपचुनाव में दिव्यांग, कोरोना पॉजिटिव मरीज और 80 साल से ज्यादा उम्र के मतदाता मतदान कर सकेंगे। इन मतदाताओं के लिए पोस्टल बैलेट की सुविधा देने का फैसला किया गया है। बता दें, इस पाँच मतदाताओं के लिए वोटिंग बुधवार से शुरू हो गई है। चुनाव आयोग की टीम मतदाताओं के पास जाकर मतदान करवा रहे हैं। इन पाँच मतदाताओं के अलावा ये सुविधा सरकारी कर्मचारियों, सेना, पुलिस और जिनकी ड्यूटी चुनाव में लगेगी उनको दी जाती है। इन सभी मतदाताओं की पहचान चुनाव आयोग ने कर ली है। इन वोटों की गिनती 10 नवंबर को बाकी वोटरों के साथ की जाएगी, जिसके बाद फाइनल रिजल्ट जारी किया जाएगा। लॉकडाउन के चलते बीते आठ महीनों से बंद चल रहे स्कूलों को खोलने का साहसिक फैसला अब हरियाणा सरकार ने ले लिया है। स्कूल खोले जाने के लिए सरकार ने 2 नवंबर की तारीख तय की है। विभाग की ओर से कंटेनमेंट जोन से बाहर के स्कूलों को खोलने को लेकर एसओपी यानी स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर जारी कर दिया गया है। विभाग की ओर से सभी जिला शिक्षा अधिकारियों को पत्र भेजकर अपने क्षेत्राधिकार के अंतर्गत आने वाले स्कूलों में एसओपी का पालन सुनिश्चित करने के निर्देश दिए गए हैं। स्कूलों में आने वाले विद्यार्थियों को अपने अभिभावकों से लिखित सहमति देनी होगी। शिक्षा विभाग द्वारा दो नवंबर से कक्षा नौवीं से लेकर कक्षा बारहवीं तक के स्कूलों को खोलने के लिए स्वास्थ्य सुरक्षा के नियमों का पालन करने के निर्देश दिए गए हैं। हरियाणा सरकार ने त्योहारों के सीजन को देखते हुए ग्रुप सी और ग्रुप डी के नियमित कर्मचारियों को क्रमशः अठारह हजार रुपये और बारह हजार रुपये फेस्टिवल एडवांस देने का निर्णय लिया है। एक सरकारी प्रवक्ता ने यह जानकारी देते हुए बताया कि मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने इस आशय के एक प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। इस अग्रिम राशि का भुगतान नवंबर 2020 के पहले सप्ताह में किया जाएगा। उन्होंने बताया कि इस फैसले से राज्य सरकार के ग्रुप सी और ग्रुप डी के दो लाख उनतीस हजार छह सौ इकतीस नियमित कर्मचारियों को तीन सौ छियासी दशमलव चार शून्य करोड़ रुपए का फायदा होगा। अग्रिम राशि ब्याज मुक्त होगी और अधिकतम 12 किस्तों में वसूल की जाएगी। फ्रांस से 5 नवंबर को सीधा अंबाला में लैंड करेंगे तीन और राफेल जेट। अप्रैल 2021 तक फ्रांस से भारत को 16 और राफेल फाइटर जेट मिल जाएंगे। इन सभी राफेल को हरियाणा के अंबाला स्थित आईएएफ की गोल्डन एरो स्क्वाड्रन में तैनात किया जाएगा। इसके साथ ही फ्रांस के सबसे बड़े जेट इंजन निर्माता कंपनी साफरान ने भी फैसला किया है कि वह भारत में फाइटर जेट के इंजन तैयार करेगी। हिंदुस्तान टाइम्स के सूत्रों के हवाले से यह जानकारी दी गई है। उनतीस जुलाई को फ्रांस से अबू धाबी होते हुए पांच राफेल जेट का पहला बैच अंबाला पहुंचा था। अब पांच नवंबर को तीनों राफेल अंबाला पहुंचने वाले हैं। ये तीनों राफेल सीधा फ्रांस से आएंगे और बीच में कहीं नहीं रुकेंगे।
इकतीस दिसंबर तक नहीं बढ़ी है वाहन बीमा पॉलिसी की वैधता। देश में कोरोना महामारी के कारण पिछले कई महीनों से चल रही बंदी को देखते हुए केंद्र सरकार ने वाहन संबंधित दस्तावेजों की वैधता को 31 दिसंबर 2020 तक बढ़ा दिया है। हालाँकि इसमें वाहन बीमा से संबंधित दस्तावेजों को शामिल नहीं किया गया है। बीमा परिषद के अनुसार केंद्र सरकार द्वारा चौबीस अगस्त को जारी की गई सूचना के अनुसार वाहन बीमा पॉलिसी को समय पर रिन्यू करवाना आवश्यक है। अगले महीने नवंबर को देश में रसोई गैस सिलेंडर से जुड़े एक अहम नियम में बदलाव होने जा रहा है। एक नवंबर से गैस सिलेंडर की होम डिलीवरी की सारी प्रक्रिया बदल जाएगी। एक तारीख से एलपीजी गैस सिलेंडर की डिलीवरी को लेकर नया सिस्टम जारी होने वाला है, जिसके बाद आप बिना ओटीपी के सिलेंडर नहीं ले पाएँगे। इसके साथ ही इंडियन गैस ने भी सिलेंडर बुकिंग का नंबर चेंज कर दिया है। आपको बता दें कि नई सिलेंडर डिलीवरी पॉलिसी में उन कस्टमर्स की मुश्किलें बढ़ जाएँगी जिनका मोबाइल नंबर गलत है। अगर किसी ने मोबाइल नंबर चेंज किया है तो उसे डिस्ट्रीब्यूटर के पास अपडेट कराना होगा। अब देश की सबसे बड़ी पेट्रोलियम कंपनी ने भी सभी सर्कल के लिए एक ही नंबर जारी कर दिया है। इसका मतलब है कि अब इंडियन गैस के देश भर के सभी ग्राहकों को एलपीजी सिलेंडर बुक कराने के लिए सात सात एक आठ नौ पाँच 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 यानी सतहत्तर एक सौ नवासी पचपन पाँच सौ पचपन पर कॉल या एसएमएस भेजना होगा। दिल्ली में कोरोना के मामले लगातार बढ़ते जा रहे हैं। ऐसे में प्रदेश सरकार ने स्कूल बंद रखने का आदेश जारी कर दिया है। दिल्ली के शिक्षा मंत्री मनीष सिसोदिया ने बुधवार को कहा कि दिल्ली के सभी सरकारी और निजी स्कूल अगले आदेश तक बंद रहेंगे। दिल्ली के शिक्षा मंत्री मनीष सिसोदिया ने कहा कि ये कोरोना की मौजूदा स्थिति को देखते हुए लिया गया फैसला है। भारत में सबसे ज़्यादा माइलेज वाली मोटरसाइकिल टीवीएस स्पोर्ट्स ही है। टीवीएस स्पोर्ट्स ने 110.12 किलोमीटर माइलेज का धांसू रिकॉर्ड कायम किया है। अगर आपका इरादा इस बाइक को खरीदने का है तो आप इसे ग्यारह हजार एक सौ ग्यारह रुपये की डाउन पेमेंट पर सौ फीसदी लोन सर्विस के साथ खरीद सकते हैं। सबसे अच्छी बात यह है कि आपको ये बाइक सिर्फ पंद्रह सौ पचपन रुपये की मासिक ईएमआई पर मिल जाएगी। देश भर में इस वक्त प्याज की चर्चा जोर शोर से हो रही है। देश के अलग अलग हिस्सों में प्याज सत्तर रुपए किलो से लेकर सौ रुपए किलो तक बिक रही है, लेकिन सरसों के तेल की तरफ अभी किसी का ध्यान नहीं गया है। लेकिन आपकी जानकारी के लिए बता दें कि चार से पाँच दिन में ही सरसों के तेल पर आठ रुपए से लेकर पंद्रह रुपए प्रति किलोग्राम तक दाम बढ़ चुके हैं। अगर बीते एक साल की बात करें तो सरसों का तेल पचास रुपए प्रति लीटर तक महँगा हो चुका है। हाल फिलहाल इसके दाम काबू में आते नजर नहीं आ रहे हैं। ब्लेंडिंग का खत्म होना, सरसों का इस साल कम उत्पादन होना और तेलों के लिए बनी विदेश नीति में कुछ बदलाव होने के चलते यह असर पड़ रहा है। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने दिल्ली यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर प्रोफेसर योगेश त्यागी को तत्काल प्रभाव से सस्पेंड कर दिया है। शिक्षा मंत्रालय ने बुधवार को यह जानकारी दी। योगेश त्यागी पर पद के दुरुपयोग और भ्रष्टाचार के आरोप लगे हैं। राष्ट्रपति ने इसकी जांच के आदेश दिए हैं। त्यागी 10 मार्च 2016 को डीयू के वाइस चांसलर बनाए गए थे। उनका कार्यकाल अगले साल 15 मार्च को खत्म हो रहा था। राष्ट्रपति के अप्रूवल के बाद अब मंत्रालय जल्द ही वाइस चांसलर को कारण बताओ नोटिस भेजेगा।
बिहार में बुधवार को पहले फेज में इकहत्तर सीटों पर वोटिंग खत्म हो गई है। यहाँ तिरपन दशमलव पाँच चार फीसदी मतदान हुआ। इन इकहत्तर सीटों पर 2015 विधानसभा चुनाव में पचपन दशमलव एक एक परसेंट वोट पड़े थे। लोकसभा चुनाव में इन सीटों पर तिरपन दशमलव पाँच चार प्रतिशत वोट डाले गए थे। 2010 के विधानसभा चुनाव में इन पर पचास दशमलव छह सात फीसदी वोटिंग हुई थी, यानी इस बार वोटिंग 2015 के मुकाबले करीब दो परसेंट कम और 2010 के मुकाबले करीब तीन परसेंट ज्यादा है। आईपीएल के तेरहवें सीजन के अड़तालीसवें मैच में मुंबई इंडियंस ने रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु को पांच विकेट से हरा दिया। सीजन में आठवीं जीत के साथ मुंबई पॉइंट्स टेबल में टॉप पर बरकरार है। वहीं 16 पॉइंट्स के साथ उसने प्लेऑफ में अपनी जगह भी पक्की कर ली है। अबू धाबी में खेले गए मुकाबले में टॉस हारकर बल्लेबाजी करते हुए बेंगलुरु ने मुंबई को एक सौ पैंसठ रन का टारगेट दिया था। जवाब में मुंबई ने उन्नीस दशमलव एक ओवर में पांच विकेट पर एक सौ छियासठ रन बनाकर मैच जीत लिया। सूर्यकुमार यादव ने सबसे ज्यादा उन्यासी रन की नाबाद पारी खेली, उन्हें मैन ऑफ द मैच भी चुना गया। वहीं बेंगलुरु के मोहम्मद सिराज और युजवेंद्र चहल को दो दो विकेट मिले। केरल देश का पहला राज्य बन गया है जहां किसानों के लिए फल सब्जियों के न्यूनतम दाम यानी एमएसपी तय किए गए हैं। दाम उत्पादन लागत से 20 परसेंट ज्यादा होगा। फिलहाल सरकार ने 16 फल सब्जियों के दाम तय किए हैं। इसके अलावा खाने पीने की 21 चीजों पर एमएसपी तय की गई है। योजना 1 नवंबर से लागू होगी और तब तक राज्य में उत्पादित सभी सब्जियों के दाम तय कर दिए जाएंगे। इस योजना से 15 एकड़ तक में खेती करने वाले किसानों का फायदा होगा। राज्य में इसे बेचने के लिए 1000 स्टोर भी खोले जाएंगे। केरल की इस पहल के बाद पंजाब, महाराष्ट्र, कर्नाटक जैसे राज्यों में भी किसान इस तरह की योजना को लागू करने की मांग करने लगे हैं। अगर आप सोच रहे हैं कि सभी तरह के लोन मोरेटोरियम पर आपको एक्स ग्रेशिया का फायदा मिलेगा तो यह गलत है। खबर है कि सरकार फिक्स्ड डिपॉजिट यानी एफडी, शेयर्स और बॉन्ड्स के एवज में लिए गए कर्ज पर कोई एक्स ग्रेशिया का फायदा नहीं देगी, यानी इन कर्ज को सरकार की राहत की स्कीम से बाहर कर दिया गया है। सेंसेक्स पाँच सौ निन्यानवे अंक नीचे बंद। बीएसई में लिस्टेड कंपनियों का एप कैप एक दशमलव पाँच पाँच लाख करोड़ घटा। दिग्गज शेयरों में भी रही गिरावट। सोने की कीमतें छियालीस रुपए गिरकर पचास हजार नौ सौ पंद्रह रुपये प्रति दस ग्राम तक पहुंची, तो वहीं चांदी छियासी रुपए गिरकर बासठ हजार एक सौ पिचानवे रुपये प्रति किलोग्राम हुई। अगर आप महिला हैं और ट्रेन में अकेले सफर करते हैं तो अब आपको घबराने की जरूरत नहीं है, आप बेफिक्र होकर यात्रा कर सकेंगे। दरअसल आपकी सुरक्षा के लिए भारतीय रेलवे ने मेरी सहेली अभियान की शुरुआत की है। इसके लिए रेलवे पुलिस बल यानी आरपीएफ की महिला विंग को तैयार किया गया है। आरपीएफ की यह टीम महिला यात्रियों को जागरूक करेगी और अकेले सफर कर रही महिला यात्रियों से जानकारी लेगी। अब अगर महिला यात्री को ट्रेन में कोई परेशान करता है या अन्य कोई समस्या होती है तो वह मेरी सहेली टीम से अपनी बात कह सकती है, उसकी पूरी मदद की जाएगी। रेलवे बोर्ड से जारी सूचना के अनुसार हर कोच में यह टीम महिला यात्रियों का हालचाल लेंगी। यह प्रक्रिया हर स्टेशन पर होगी। आप रेल सुरक्षा बल के हेल्पलाइन नंबर एक आठ दो यानी एक सौ बयासी पर फोन करके सूचना दे सकते हैं। इस अभियान से काफी हद तक आपराधिक घटनाओं पर लगाम लग सकती है।
अब बात आज के इतिहास की। पूर्व राष्ट्रपति डॉक्टर जाकिर हुसैन के प्रयासों से जामिया मिलिया इस्लामिया की स्थापना 29 अक्टूबर 1920 में की। विश्व में 29 अक्टूबर 1945 को पहला बॉल पॉइंट पेन बाजार में आया। और अंत में मुक्केबाजी में भारत को पहला ओलंपिक पदक दिलाने वाले बॉक्सर विजेंद्र सिंह का जन्म 29 अक्टूबर उन्नीस में हुआ।